दियर स्टुडेंट्स आज हम रिमेनिंग क्वेश्टन एंसे आटे का जो पेज नमबर 110 पर जो दिया हुआ है उसको हम सोड़ करेंगे निमेरिकल्स है क्वेश्टन नमबर 4 पेज नमबर 110 क्वेश्टन नमबर 4 क्वेश्टन है कि एक कार जो है यूनिफॉर्म एसेलेरेशन से चल रहा है और वाओ यूनिफॉर्म एसेलेरेशन है फोर मीटर पर सेकेंड स्कॉर्ड तो अप्टर 10 सेकेंड वह कितना डिस्टेंस कवर करेगा तो इनिश्ञ वैलिवॉस्टिपी जीरु हुआ क्वेश्टन है कि फ्रॉम स्टार्ट जब स्था खबी यूनिफॉर्म एसेलेरेशन में क्वेश्टन फोर मीटर पर सेकेंड स्कॉयर और initial velocity उसका क्या होगा ? 0 होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी object अगर motion from rest start करता है तो initial velocity क्या होता है ? 0 हो U is equal to 0 meter per second Uniform acceleration given है 4 meter per second square Time है 10 seconds 10 seconds में कितना distance cover होगा यह निकालना है S, the distance covered by that racing car in 10 seconds If it goes under uniform acceleration of 4 meter per second square and it starts from rest S is equal to आप जानते हैं U T plus half 80 square 0 into 10 plus 1 by 2 into 4 into 10 square 0 into 10, 0 into 10, 2 to 4, 200 meter Distance covered by the car, वा कितनी होगी ? 200 meter Question number 5 Question number 5 5 है numerical है कि एक स्टोन को वर्टिकली अपवार्ड फेका गया 5 meter per second के speed से एक स्टोन इस्टोन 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 वर्टिकली अपवार्ड विथ है Speed of 5 meter per second अब जानते हैं आप कि अगर एस्टेलेरेशन का डियरेक्शन मोशन के डियरेक्शन में हो तो magnitude of motion यानि Speed का magnitude या velocity का magnitude क्या होगा इंकरीज करेगा लेकिन एस्टेलेरेशन का डियरेक्शन अगर बोजित हो मोशन के डियरेक्शन से तो Speed और velocity का magnitude क्या होगा डिक्रीज करेगा तो यहाँ इस्टोन को vertically upward फेका गया ground से मालिजिए ground है यहाँ से vertically upward stone को फेका गया किस वेलोसिटी से initial velocity है 5 meter per second और acceleration due to gravity यहाँ downward होगा यह क्या होगा downward तो यहाँ velocity और acceleration का direction एक दूसरे के अपोजित है तो यहाँ यह क्या होगा minus 10 meter per second square जो दिया हुआ है acceleration due to gravity जो motion के opposite direction में है चुकि स्टोन को upward direction में फेका गया acceleration downward होता है हमें साथ यहाँ negative sign यह सो करता है कि यह retired होगा इसमें retardation होगा आप ऐसे भी देखते हैं कि किसी स्टोन को जो आप फेंकते हैं आप से आप साइन्सो करता है कि अपोजी डेरेक्शन में है क्या मेक्समाम हाइट किस हाइट पर यह पहुंचे गार यहां उसकी वेलोसिटी जीलो हो जाएगी और वहाँ पहुंचने में इसको कितना टाइम लगे गया यह यहीं मेक्समाम हाइट एटेंड बाइड़ स्टोन एस निकलना है तो एस निकलना है कब जब इसकी फाइनल वेलोसिटी जीलो हो जाए तो इव इस इक्वल टो फाइफ मीटर पर सेकेंड अब आप पढ़े हैं थार्ड एक्वेशन अफ मोशन भी ऐस पर इस प्रस टू एस अब इस फोर्मूला का आप यहाँ आप लाइक किजिए भी ऐस प्रस टू एस V0, 5k2, plus 2, into minus 10, into S, 25 minus 20S, 20S, 25, 25, S, C, D equal to 25 by 20, 5 by 4, 1.25 meter, maximum height attainment करेगा, कितना, 1.25 meter, और यहाँ तक आने में, वह कितना time लेगा, यह T, विल निकलना है, आप जनते हैं, V is equal to, U plus A T, V0, U5, plus minus 10, into T. 10T, imply that 0 is equal to 5 minus 10T, 10T is equal to 5, then T is equal to 5 by 10, 10T is equal to 1 by 2 second, half second में, यह maximum height attain करेगा, अब एक निमेरिकल और देखिए, यह निमेरिकल इन्से याटि में भी है, लिया हुआ होगा, यह नहीं भी दिया हो, तो समझेए इसको, क्वेस्टन है, कर दो देखि़ को, अबरी को दोगे कि अपनी के बनक्याट्रूक्त को comes back to Q at 30 km per hour. find first question its average speed its average speed its average velocity solution a object P to Q here from P to Q distance nai maalum hai so maal liyeh P se Q ke bich ka distance hai x km let the distance between P and Q be x km km अब जाने का speed है 20 km per hour तो पहले जाने में कितना टाइम लगा चुभी average speed के लिए total distance covered by total time चाहिए तो जाने के लिए है for going from P to Q तो distance s1 हमने लिया x select किया V1 है जाने का speed है कितना 20 km per hour तो जाने में time कितना लगेगा S1 by V1 x by 20 hour from P to Q लोटा तो distance तो फिर वहीं होगा S2 x km per hour जो return हो रहा है वह किसे speed से 30 km per hour तो भी तो 30 km per hour time taken T2 जो हुआ यानि returning में कितना time लगा S2 by V2 x by 30 hour average velocity sorry average speed average speed अब जानते हैं total distance covered s1 plus s2 by T1 plus T2 total distance covered by total time taken total distance covered x है from P to Q अफिर Q से P आया तो x वह x plus x time taken x by 20 plus x by 30 to x by ncm नीए 60 टू एक्स टू एक्स इन्टो 60 बाई 5 एक्स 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 केंसे ट्वेल्ट फाइब जा शिस्टी ट्वेंटी-फॉर किलो मीटर पर आवर एवरेज श्पीड हुआ प्रम पी टू की और की टू की टू की आने में उसका का 24 किलो मीटर अब हमको निकलना है कि एवरेज वेलोसिटी एवरेज वेलोसिटी के लिए टोटल डिस्प्लेस्मेंट बाई टोटल टाइम टेकन तो पी बाई क्यू एक्स गया अगर पी से क्यू का डाइडेक्शन हम पोजीटिव लेंगे तो निसीत रूप से क्यू से पी का डाइडेक्शन क्या होगा वह निकेटिव होगा क्योंकि डिस्प्लेस्मेंट जो है वेक्टर क्वांटिटी है और डाइडेक्शन पर डिपेंड है तो पी क्यू अगर आप एक्स लेते हैं किलो मीटर तो क्यू पी जो होगा वह माइनस पी एक्स होगा पीकी होगा जो माइ टोटल दिस्टेंस कवर्ड टोटल दिस्प्लेस्मेंट पीक्यू प्लस कुपी बाइ टोटल टाइम टेकें एक्स बाइ 20 प्लस एक्सवाइ 30 तो पीक्यू एक्स बाइ एक्सवाइ 20 प्लस एक्सवाइ 30 जेरो एक्समा एक्सवाइ 20 एक्सवाइ 30 प्लस एक्सवाइ 30 एक्सवाइ 30 टुटो जीरो किलोमीटर पर आवा एव्यू विलासिटी इसका जीरो गए ऐसे समझ सकते हैं कि इनिशियल और फाइनल पोसिशन सेम हो रहा है तो टोटल दिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, टोटल डिस्प्लेस्मेंट अगर जीरो होगा, तो एवरेज वेलिस्टी भी क्या होगा, जीरो ही होगा, थैंक यू, कल आप पढ़ेंगे, ग्राफिकल रिपर्जेंटेशन आप मोशन, थैंक यू